Hello friends, welcome to swing trade. Friends, आज की वीडियो में हम एक स्टॉक के बारे में बात करेंगे जो कि स्टॉक का अभी ट्रेडिंग वैल्यू चल रहा है, जो ट्रेडिंग हो रहा है ये स्टॉक 4000 के लेवल पे चल रहा है और इसका जो रियल वैल्यू है फ्रेंड्स ये 20,000 का रियल वैल्यू है। हाँ बिल्कुल सही बोल रहा हूँ, इसका जो रियल वैल्यू है 20,000 का है। आपको 5 टाइम्स रिटर्न भी यहाँ पे मिल सकता है, लेकिन मैं आपको कौन सा लेवल पे बाय करना है, उसको टारगेट कहाँ तक रखना है और स्टॉक का नाम क्या है, सारे डिटेल एनालिसिस करेंगे फ्रेंड्स। ये वीडियो शुरू करने से पहले फ्रेंड्स आपको तो मैं ज़रूर एक जानकारी देना चाहूँगा, जो कि ये जानकारी देना बहुत ज़रूरी है फ्रेंड्स। मैं आपको जब इन्वेस्टमेंट के बारे में बता रहा हूँ हर एक वीडियो में आपको हमेशा बोलता हूँ कि पोर्टफोलियो को डाइवर्सिफिकेशन रखिए, ठीक है। पोर्टफोलियो को डाइवर्सिफिकेशन रखो, हमेशा हर एक वीडियो में बताता हूँ, ठीक है। फिर भी उसके बावजूद में अगर कोई गलती करता है तो फिर उसमें हम कुछ नहीं कर सकते, क्योंकि इन्वेस्टमेंट आपके हाथ में है, आपके हाथ में ट्रिगर है, आपको जो करना है आप उसी हिसाब से बाई करके चल सकते हैं। Stock market में कोई स्टॉक की कमी नहीं है, ठीक है। यहाँ पे फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग स्टॉक की अगर बात किया जाए, अगर swing trade के लिए भी बात किया जाए या तो फिर long term investment के बारे में बात किया जाए, स्टॉक की कोई कमी नहीं है, बहुत सारा स्टॉक है। लेकिन आपका फेवरेट स्टॉक आप सोच के अगर वहाँ पे ज़्यादा इन्वेस्टमेंट कर देते हैं तो फिर वो फिर गले पड़ जाता है। फिर बाद में कभी-कभी ऐसा होता है कि जितना अच्छा भी स्टॉक हो, मैं हमेशा हर एक चीज़ के बारे में बताता हूँ कि हर एक स्टॉक में आपको मैक्सिमम 5% या 10% तक होल्डिंग ले सकते हैं, कितना अच्छा सा भी स्टॉक हो, ठीक है, उससे ज़्यादा इन्वेस्टमेंट नहीं होना चाहिए। फिर भी एक भाई ने गलती किया है, ठीक है, क्या गलती की है मैं आपको बताता हूँ, ठीक है। एक किसी भाई का एक कमेंट था, मैंने देखा तो मेरे को बड़ा अजीब सा लगा, ऐसे कैसे हो सकता है। वो क्या बोल रहे हैं, 250 का प्राइस में मैं 20,000 स्टॉक लिया हूँ, ठीक है, कोई एक स्टॉक में, एजिस लॉजिस्टिक में, ठीक है। अगर इसी हिसाब से अगर हम देखेंगे तो दो ढाई सौ के प्राइस में अगर 20,000 स्टॉक लिए हैं, इसका मतलब क्या है, 50 लाख का इन्वेस्टमेंट है। क्या लगता है 50 लाख का जो इन्वेस्टमेंट है पूरा एक ही स्टॉक में कि कोई लगा सकता है? मुझे तो लग नहीं रहा है ऐसा कोई इन्वेस्टमेंट कर सकता है, ठीक है। हो सकता है 20,000 की बात कर रहे हैं, अगर 20,000 रुपये इन्वेस्टमेंट किए तो, तो ठीक है, कोई इतना बड़ा अमाउंट नहीं है कि 20,000 में कोई प्रॉब्लम है 250 का रेंज पे। लेकिन अगर 20,000 स्टॉक अगर लेके रखा हुआ है तो मतलब उसका जो वैल्यू है, मतलब इन्वेस्टमेंट वैल्यू 50 लाख है, तो मतलब वो तो बहुत बड़ा अमाउंट है। ऐसा तो नहीं कि आपका पोर्टफोलियो 5 करोड़ का है, ठीक है, जो कि मैक्सिमम मैं आपको हमेशा इसीलिए मैं आपको बताता हूँ, पोर्टफोलियो को डाइवर्सिफिकेशन रख के इन्वेस्टमेंट कीजिए, ठीक है। ये, ये मुझे कोई आपको बताने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन कोई कुछ बेसिक चीज़ होता है बताना भी बहुत ज़रूरी होता है। काफ़ी बीच बीच में अपना फैमिली ग्रो होते जाता है, बाकी सारे काफ़ी सारे हैं न्यू इन्वेस्टमेंट जो करते हैं कर रहे हैं, बिगनर लोग जुड़े हुए जाते हैं, ठीक है ना, तो उनको भी ये चीज़ बताना बहुत ज़रूरी है। फ्रेंड्स देखिए, Stock market में इन्वेस्टमेंट करके या तो फिर swing trade करके पैसा कमाया जा सकता है, ये सही बात है, कमा, कमा सकते हैं, बिल्कुल इजीली कमा सकते हैं, लेकिन उसके साथ में पेशेंस आपके बिल्कुल ज़रूरी है। पेशेंस इसमें की मैटर है। अगर पेशेंस आपके पास में नहीं रहेगा, मैं जितना भी बोलूँ, मैं जितना भी बोलूँ, जितना भी चिल्लाऊँ, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। आप क्या करेंगे, डरेंगे, डर के सेल करके निकल जाएंगे। अच्छा सा स्टॉक को भी आप सेल कर लेंगे, देखिए ना, एग्जाम्पल के लिए मैं आपको बता रहा हूँ, H D F C M C कोई बुरा स्टॉक है, फिर भी आज मार्केट की कंडीशन में पिट रहा है, सही है ना। सोने की तरह स्टॉक है वो स्टॉक, कोई बुरा स्टॉक है H D F C M C, फिर भी अभी पिट रहा है, दो साल से कुछ भी रिटर्न नहीं दे पा रहा है। ऐसा जब सिचुएशन आता है ना, और कोई हमारे पास में रास्ता नहीं होता है, हमें होल्ड करना ही होता है हमेशा स्टॉक को, कोई दूसरा ऑप्शन नहीं है। अभी देखिए मार्केट जब गिर रहा है, अबॉट इंडिया भी गिर रहा है, तो गिरेगा, कोई प्रॉब्लम नहीं, हमें होल्ड करना है उस सिचुएशन पे। तो अगर न्यू बाइंग करना है तो कर सकते हैं, या तो फिर एंट्री लेना है swing trade में एंट्री ले सकते हैं। फ्रेंड्स मैं बार बार क्यों बता रहा हूँ, ये जो, जो, ये जो बातें आपको कर रहा हूँ ना, आपको हो सकता है बुरा लग रहा हो, आपको लग रहा होगा कि क्या यार ये इतना लेक्चर दे रहा है। ये चीज़ मैं आपको बता रहा हूँ इसीलिए कि आपका फंडामेंटली स्ट्रांग हो, आप थोड़ा सा Stock market में थोड़ा दिन के लिए इंतजार करके एक अच्छा सा पेशेंस के साथ में बैठें, पेशेंस के साथ में होल्डिंग का कैपेसिटी अगर आ गया ना तो Stock market से गेन लेना कोई इतना मुश्किल काम नहीं है, बहुत ईजी काम है, ठीक है। और देखेंगे आप अगर आपका, आपको अगर पेशेंस, जिस दिन आपका पेशेंस उठ गया ना वो स्टॉक से आप अगर सेल कर दिया, आज भी मैं बोलता हूँ एजिस लॉजिस्टिक हो चाहे आरती ड्रग्स हो, कोई भी स्टॉक हो, अगर आपका पोर्टफोलियो में है, अभी आपको नेगेटिव रिटर्न दे रहा है, फिर भी आप एक बार सेल करने से पहले एक बार सोच लीजिए, ठीक है। अगर आप सेल जिस दिन करेंगे, देखिए उसका कुछ दिन के बाद में स्टॉक फिर भागने लगेगा। ये आप सोचेंगे कि नहीं ये मेरे साथ में हो रहा है, मेरे आपके साथ में नहीं, मेरे साथ में भी हो रहा है, ये हर किसी के साथ में हो रहा है। जिस दिन पेशेंस आपका निकल जाएगा, आप सेल कर देंगे, कुछ दिन के बाद में देखिए वो स्टॉक भागने लगेगा, ठीक है। तो ये पेशेंस टेस्ट होता है। कोई एक अच्छा सा स्टॉक में अगर आप पोजीशन बना के होल्ड करके, अगर आपका होल्डिंग में है तो आप होल्ड कीजिए, और कोई दूसरा अभी कोई दूसरा और कुछ ये नहीं है, यहाँ पे पेशेंस टेस्ट है। पेशेंस अगर आप Stock market में रखेंगे अच्छे से स्टॉक में तो आपको गेन मिलेगा, ठीक है। जैसे कि मैं थंबनेल पे बताया था, जो एक स्टॉक के बारे में मैं बताऊंगा, उसका जो ट्रेडिंग हो रहा है 4000 रुपीज़ के, उसका एक्चुअल वैल्यू 20,000 रुपीज़ है। हाँ जी हाँ, बिल्कुल इसका वैल्यू भी इसी हिसाब से है। मैं आपको बताता हूँ उस स्टॉक के बारे में। वीडियो शुरू करने से पहले दो चीज़ तो फ्रेंड्स आपको बता दूं, अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब पहले कर लीजिए और उसके साथ में नोटिफिकेशन बटन को ऑन करके रख दीजिए, ताकि मेरा हर एक वीडियो आपके साथ में टाइमली पहुंच सकता है। आप देख के एक अच्छा सा स्टॉक में एंट्री ले सकते हैं, या तो फिर सेल करने से पहले एक बार जरूर एनालिसिस देख लीजिए, उस हिसाब से अपना डिसीजन ले लीजिए, ठीक है। मैं कोई भी स्टॉक में आपको बोलता नहीं हूँ कि आप पोजीशन बनाइए, ठीक है, लेकिन फिर भी आप अगर पोजीशन बनाते हैं, लेकिन मैक्सिमम कोई भी एक स्टॉक में फाइव परसेंटेज का होल्डिंग रखिए, उससे ज़्यादा मत रखिए, ठीक है। फाइव परसेंटेज का होल्डिंग मैक्सिमम आपका पोर्टफोलियो में ट्वेंटी स्टॉक्स मिनिमम होना चाहिए। अगर आपके पास में टाइम है ट्वेंटी की जगह में फोर्टी कर सकते हैं, फिफ्टी कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। लेकिन मिनिमम तो ट्वेंटी स्टॉक्स रखेंगे आपका पोर्टफोलियो में। अगर आपका पोर्टफोलियो मिनिमम भी टू लाख का हो, मिनिमम भी वन लाख का हो, ठीक है, मिनिमम टू लाख का हो तो वन लाख का तो दस स्टॉक रखेंगे तो चलेगा, ठीक है। अभी देखिए और वीडियो शुरू करने से पहले ये एक चीज़ बता दूं, अगर फ्रेंड्स अगर आपको अभी इमीडिएटली होल्डिंग बनाना है कोई swing trade में, बहुत सारा अपॉर्चुनिटी है, फिर भी आपको लग रहा लग रहा है कि कौन सा स्टॉक में लेंगे तो सही रहेगा, आप इजीली काम कर सकते हैं। यहाँ पे इसी प्लेलिस्ट में आ जाएंगे, आपके लिए प्लेलिस्ट अलग अलग बना के रखा हुआ है। जो भी बिगनर भाई है तो यहाँ से बिल्कुल वो देख सकते हैं। अगर आपको लॉन्ग टर्म होल्डिंग लेना है, लॉन्ग टर्म फोल्डर के ऊपर जाइए, यहाँ पे प्लेलिस्ट के ऊपर जाइए। अगर आपको swing trade लेना है, swing trade वाला ये जो सेक्शन है इसी पे क्लिक कीजिए। काफ़ी सारा स्टॉक, एक नोट बनाइए कौन सा स्टॉक में आपको पोटेंशियल ज़्यादा है, जिसका टारगेट अचीव नहीं हुआ है, आपको पता चल जाएगा वीडियो कब बनाया था और वहाँ पे स्टॉक प्राइस वहाँ से कितना दिन नीचे चल रहा है, उसी हिसाब से नोट बनाइए, उसी स्टॉक में एंट्री लीजिए जहाँ पे ज़्यादा परसेंटेज गेन है, ठीक है। तो वही स्टॉक में पोजीशन बनाइए, फाइव परसेंट ज़्यादा से ज़्यादा इन्वेस्टमेंट कीजिए, बढ़िया सा गेन मिल सकता है फ्रेंड्स, ठीक है। लेकिन पोर्टफोलियो डाइवर्सिफिकेशन जरूर रखिए। चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो। फ्रेंड्स आज जो हम बात करेंगे ये महाराष्ट्र स्कूटर कंपनी के बारे में बात करेंगे। फ्रेंड्स मैं क्यों बोल रहा हूँ ये स्टॉक के जो वैल्यू अभी है एक्चुअल ट्वेंटी थाउजेंड का होना चाहिए और अभी फोर थाउजेंड में क्यों ट्रेडेड हो रहा है। अभी देखिए फोर थाउजेंड रुपीज़ में ट्रेडेड हो रहा है। अगर स्टॉक की बात करें एक होल्डिंग कंपनी है, इसका अगर हम देखेंगे प्रमोटर देख लीजिए, एक बाजाज होल्डिंग इन्वेस्टमेंट कंपनी है, तो यहाँ पे होल्डिंग कंपनी है। तो होल्डिंग कंपनी में कभी कभी क्या होता है, स्टॉक का प्राइस ऐसे ही बुक वैल्यू से नीचे पड़ा रहता है काफ़ी दिन तक और किसी का नज़र नहीं आता है। जिस टाइम पे यहाँ पे ज़बरदस्त खरीदारी होगा ना, उस टाइम पे स्टॉक भागने लगता है, ठीक है। अगर हम देखेंगे इसमें बजाज होल्डिंग का यहाँ पे इन्वेस्टमेंट है, ठीक है। इसी हिसाब से अगर आप यहाँ पे आके देखेंगे बुक वैल्यू यहाँ पे चल रहा है ट्वेंटी थाउजेंड का, अभी करंट मार्केट प्राइस चल रहा है फोर थाउजेंड का हिसाब से। प्रमोटर का होल्डिंग देखिए फिफ्टी वन परसेंटेज का प्रमोटर के पास में होल्डिंग है और प्रमोटर प्लेज भी जीरो है, डेट फ्री कंपनी है। सबसे बेहतरीन चीज़ है डेट फ्री कंपनी है। अगर हम इनके देखेंगे ऑल टाइम हाई की बात करेंगे तो यहाँ पे फाइव थाउजेंड फिफ्टी का ऑल टाइम हाई था। कंपनी एक स्मॉल कैप कंपनी है, फोर थाउजेंड सिक्स हंड्रेड करोड़ का मार्केट कैप है, ठीक है। अगर हम इस हिसाब से अगर कंपनी का रिजर्व देखें तो देखिए यहाँ पे जहां तक की बात हो रहा है फोर थाउजेंड करोड़ का मार्केट कैप की बात हो रहा है, फोर थाउजेंड सिक्स हंड्रेड करोड़ का कंपनी का रिजर्व देखिए कितना रिजर्व है, ट्वेंटी थ्री थाउजेंड एट हंड्रेड करोड़ का इनके रिजर्व है। तो इस हिसाब से सोच सकते हैं यहाँ पे बहुत बढ़िया सा वैल्यू बाइंग मतलब हमारे लिए हो सकता है। ये बिल्कुल एक अंडर वैल्यू स्टॉक है। अगर हम बात करेंगे ये स्टॉक बिल्कुल एक अंडर वैल्यू स्टॉक है, ठीक है। अभी मैं क्यों बोल रहा हूँ ये स्टॉक में अभी खरीदारी बन सकता है, अगर आप लेंगे तो यहाँ पे एक अच्छा सा गेन मिल सकता है। एक साल में आपको बिल्कुल 80 परसेंट एबव रिटर्न मिल सकता है, 90 परसेंट तक आपको एक साल में, एक से दो साल में बढ़िया सा रिटर्न मिल सकता है। चलिए मैं किसी बेसिस पर बता रहा हूँ, आपको चार्ट पे जाके समझाता हूँ। फ्रेंड्स देखिए हम पहले एक चीज़ देखेंगे तो ये जो स्टॉक है, ये स्टॉक का एक बार हम वीकली चार्ट देख लेंगे फ्रेंड्स, ठीक है।
ये स्टॉक एक बढ़िया सा रिटर्न अगर आप देखेंगे ना, स्टॉक जिस हिसाब से मोमेंटम में था, देखिए यहाँ पे 2011 से देखिए 2011 में ओनली दो सौ अट्ठाईस रुपये का स्टॉक था। और यहाँ पे देखिए, यहाँ पे 2019 को देखिए 2019 को दो सौ रुपये से लेके स्टॉक का वैल्यू 5000 रुपीज हो चुका था। तो मतलब 25 टाइम्स रिटर्न दे चुका था, ठीक है। स्टॉक में कितना साल में, ओनली एट ईयर्स में 25 टाइम्स रिटर्न दे चुका था। तो इसी हिसाब से अगर 25x रिटर्न दे रहा है इतना साल के बीच में, अगर आठ आठ साल के बीच में, अभी देखिए कितना साल से अभी कंसोलिडेशन चल रहा है, ठीक है। अगर हम देखेंगे यहाँ पे काफी दिन से कंसोलिडेशन चल रहा है। अभी के अगर लेवल की हम बात करेंगे, अभी जिस लेवल पे हम बैठे हुए हैं, जिस लेवल पे अभी बाइंग की बात हम कर रहे हैं, ये स्टॉक का लेवल कब का है, तो यहाँ पे देखिए मार्च 2019 का लेवल है। तो मतलब बिल्कुल हम अभी जो बाय करने जा रहे हैं ढाई साल पुराना प्राइस पे बाय करने जा रहे हैं, तो मतलब इस हिसाब से हमारे लिए एक वैल्यू बाइंग है, ठीक है। और जहां तक का हम अभी भी बात करें टारगेट का, मैं किसी बेसिस पे बात कर रहा हूँ वो भी आपको बताने की कोशिश करता हूँ फ्रेंड्स, ठीक है। मुझे ऐसा लगता है ये स्टॉक में बढ़िया सा वैल्यू बाइंग हो सकता है। जिस हिसाब से आप देख रहे हैं चार्ट पैटर्न बना हुआ है, काफी दिन से कंसोलिडेशन चल रहा है। आप अगर देखेंगे वीकली चार्ट है फ्रेंड्स, ठीक है। यहाँ पे देखिए वीकली चार्ट में भी यहाँ पे एक reverse head and shoulder, reverse head, reverse head and shoulder pattern बन रहा है। अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे देखिए बढ़िया सा एक पैटर्न फॉर्मेशन हो रहा है, ठीक है। यहाँ से जब स्टॉक जिस हिसाब से कंसोलिडेशन चल रहा है, मेरे हिसाब से अभी यहाँ पे बाई कर लेना सही रहेगा, क्योंकि जहाँ पे ब्रेकआउट के बारे में बात करते हैं, मैं फ्रेंड्स ब्रेकआउट का बिलीव नहीं करता हूँ, ठीक है। मैं हमेशा जहाँ पे कंसोलिडेशन चलता है उस टाइम पे मैं बाय करता हूँ, तो मैं हमेशा ब्रेकआउट के बाद में कभी बाय नहीं करता हूँ, ठीक है, क्योंकि मैं एक ट्रेडर नहीं हूँ। उस टाइम पे अगर यहाँ पे एंट्री कोई करेगा ना तो यहाँ पे इंट्राडे कर सकते हैं, यहाँ पे वीकली होल्डिंग लेके चल, चल सकते हैं। वहाँ पे क्या है कि टेन डेज ट्वेंटी डेज का मूविंग एवरेज के बेस पे वहाँ पे ट्रेडिंग करते हैं, लेकिन मैं उस चीज़ में बिलीव नहीं करता हूँ। मैं हमेशा वैल्यू बाइंग करता हूँ और swing trade के हिसाब से मैं चार्ट पैटर्न के हिसाब से चलता हूँ, ठीक है। मुझे ऐसा लग रहा है फ्रेंड्स, अगर इसी लेवल पे भी आप बाय करके चलेंगे ना, जिस हिसाब से कंसोलिडेशन गया है तो उस हिसाब से अगर हम देखेंगे इसका डेप्थ अगर आप मेजर करोगे, जिस हिसाब से यहाँ से जो डेप्थ यहाँ पे लिया था, जो कंसोलिडेशन का डेप्थ है, इसी हिसाब से अगर ये डेप्थ के हिसाब से आप चलेंगे ना तो देखिए फिर भी आपको एक बढ़िया सा टारगेट मिल रहा है, ठीक है। आपका टारगेट क्या रहेगा, 7800 तक आप लेके चल सकते हैं फ्रेंड्स, ठीक है। अगर एक साल से दो साल भी अगर लग गया, अच्छा पैसा बनता है फ्रेंड्स। 85% सॉरी यहाँ पे करंट लेवल से अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे 89% का प्रॉफिट आपको मिल सकता है, मतलब गेन मिल सकता है, ठीक है। लेकिन जो भी डिसीजन लेना है फ्रेंड्स, आप अपना खुद का रिसर्च के बेस पे लीजिए और पोर्टफोलियो को जरूर डाइवर्सिफिकेशन रखिए और अच्छा सा पैसे बनता है। लेकिन Stock market में आपको ये जो आंधी आता है ना बीच बीच में, ये जो करेक्शन होता है, ये करेक्शन में आपको पार्टिसिपेशन करना ही चाहिए। अगर आप पार्टिसिपेशन नहीं कर सकते हैं और फिर गेन नहीं ले सकते, अगर आपको डर लगता है आप Stock market में सेल करके चले जाएंगे, आपको लॉस होगा, फिर जिस टाइम पे बुल मार्केट आएगा उस टाइम पे भाग के आएंगे, तो क्या फायदा है। ऐसा आके कोई मतलब पोर्टफोलियो आपका ग्रो नहीं हो सकता है। ऐसा टाइम पे हर कोई यहाँ पे काफ़ी सारे आदमी है, मेरा फ्रेंड्स लोग काफ़ी सारे हैं जो कि अभी उनको ऐसा लग रहा है कि नहीं मैं स्टॉक सेल करके चला जाऊंगा। तो क्या बोल रहा था कि प्रॉफिट होगा, प्रॉफिट होगा, यहाँ पे कौन सा प्रॉफिट हो रहा है, काफ़ी दिन से मैं इन्वेस्टमेंट कर रहा हूँ, मुझे लॉस हो रहा है, ऐसे अभी ऐसे ऐसे ही बोल रहे हैं, ठीक है ना। तो जिस टाइम पे बुल मार्केट चल रहा था हर कोई मुझे बोल रहा था कि भाई मेरा कैसे Demat ACCOUNT OPEN करना है, कैसे इन्वेस्टमेंट करना है, मुझे बता दे, मुझे बता दे। लेकिन अभी के टाइम पे सब भागने लग रहे हैं। लेकिन मैं आपको ये सजेस्ट करूंगा, अभी बिल्कुल आपको डरने की जरूरत नहीं है, Stock Market में बने रहिए। अभी अगर आपके पास में सरप्लस मनी है, अभी आप इन्वेस्टमेंट कीजिए, बहुत अच्छा अच्छा स्टॉक है, ये स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करिए, बढ़िया सा पोर्टफोलियो बनाइए, बढ़िया सा ग्रोथ लीजिए, ठीक है। आपका टाइम वेस्ट करना नहीं चाहूँगा फ्रेंड्स। इसमें अगर आप पोजीशन बनाना चाहते हैं तो आप शॉर्ट टर्म गेन के लिए पोजीशन बना सकते हैं, जो कि शॉर्ट टर्म मीन्स सॉरी थोड़ा सा पोजिशनल ट्रेडिंग के लिए लेके चल सकते हैं। एक साल के लिए अगर होल्ड भी करेंगे, मुझे लगता है एक से डेढ़ साल में आपको यहाँ पे 89% का गेन मिल सकता है फ्रेंड्स। लेकिन डिसीजन जो भी रहेगा आपका रहेगा। अगर आप इसमें अगर फिर भी अगर 3-4 साल के लिए इन्वेस्टमेंट करना चाहेंगे, आपको 20,000 रुपीज़ के लिए, मतलब 5 टाइम्स रिटर्न के लिए, तो आप कर सकते हैं, 500% का रिटर्न मिल सकता है। 3-4 साल आप होल्ड कीजिए, 5 साल होल्ड कीजिए, आपको मिल जाएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं। बहुत अच्छा सा ग्रुप के साथ में जुड़ा हुआ कंपनी है, जो कि बजाज ग्रुप का ही कंपनी है, ठीक है, होल्डिंग कंपनी है। तो लेकिन इन्वेस्टमेंट करने से पहले जरूर अपना खुद का रिसर्च कर लीजिए, उसी बेसिस पे इन्वेस्टमेंट कर लीजिए, ठीक है। Thank you very much friends for watching this video. मिलते हैं से नेक्स्ट वीडियो में, ठीक है। चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, उसके साथ में वीडियो को लाइक जरूर कर लीजिए। Thank you.